पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि वाईफाई का ड्राइवर कैसे इंस्टॉल करते हैं और उसे अपने pc से कैसे कनेक्ट करते हैं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि बिना USB cable के आप अपने फ़ोन के medias, files, images, photos, folder ये सभी बिना USB cable के अपने pc में कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके लिए आपको एक वाईफाई अडॉप्टर की ज़रूरत पड़ेगी। हमारे पास एक वाईफाई अडॉप्टर है, इसे हम अपने pc से कनेक्ट कर लेते हैं। यदि आपको वाईफाई को pc से कनेक्ट करना नहीं आता है तो आप मेरी लास्ट वीडियो देख के ये सब सीख सकते हैं, जिसका लिंक मैंने आई बटन पर दे दिया है। तो हम अपने वाईफाई को अपने सीपीयू में लगा लेते हैं। हमने हमारा वाईफाई सीपीयू में लगा लिया है। हमने हमारे वाईफाई को फ़ोन से कनेक्ट कर लिया है। अब हम चलते हैं मोबाइल स्क्रीन की तरफ। अब आप अपने मोबाइल फ़ोन में प्ले स्टोर से एक एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे जिसका नाम है wifi ftp server. तो इसके लिए चलते हैं हम अपने प्ले स्टोर में। यहाँ पर यहाँ पर सर्च बार में आप डालेंगे wifi ftp server. ये हमारा आ चुका है, इस पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर पहले नंबर की एप्लीकेशन है, इस पर हम क्लिक करेंगे। हमारे फ़ोन में ये पहले से इंस्टॉल है, आप इसे इंस्टॉल कर लीजिएगा। हम इसे ओपन करेंगे। ओपन करते ही आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा, जिस पर लिखा होगा wifi status, IP address, network, start और गेट प्रो वर्जन। हम यहाँ पर स्टार्ट पर क्लिक करेंगे। स्टार्ट पर क्लिक करते ही आपके पास नीचे सर्वर यूआरएल आ जाएगा। अब हम माई कंप्यूटर में जाएंगे, यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे और ऐड ए नेटवर्क लोकेशन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, फिर से नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर सर्वर यूआरएल हम डाल देंगे। हम हमारे फ़ोन का सर्वर यूआरएल यहाँ पर डाल देंगे। एफटीपी हमारा पहले से ही डला हुआ है, इसलिए हम इसे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर टिक पर पहले से ही सेलेक्ट रहेगा, आप यहाँ पर नहीं हो तो सेलेक्ट कर लीजिए। फिर से नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे।
आप यहाँ पर अपने डिवाइस का नाम डाल सकते हैं, चाहे तो ये कोई ज़रूरी भी नहीं है, हम रेडमी डाल देते हैं और यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और फिनिश पर क्लिक कर देंगे। अब आप माई कंप्यूटर में जाएंगे, यहाँ पर नेटवर्क लोकेशन में आपका फोल्डर का नाम आ गया होगा। हम इस पर, इस पर क्लिक करेंगे। हमारे सब Media Files, Imeges, फ़ोटोज़ यहाँ पर सब आ चुके हैं। आप यहाँ पर क्लिक करके देख सकते हैं और सुन भी सकते हैं। तो इस प्रकार से आप बहुत ही आसानी से आप अपने Media Files को अपने कंप्यूटर में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। I hope ये viedo आपको पसंद आया होगा। यदि ये viedo आपको पसंद आया है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे channel को।